नमस्ते दोस्तो वाच वाला दाद आपका स्वागत करता है इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ दुनिया के ऐसे पाच हाइली कलेक्टेबल मेकेनिकल वाचेज जिनकी कीमत 200 डॉलर से भी कम है मतलब आप इन वाचेज को 15,000 रुपे से भी कम में खरीच सकते ह दोस्तो जब से मैंने इस चैनल को शूरू किया तब से अब तक एक सवाल मुझे हमेशा लोग पूछते रहते हैं कि मैं अपने चैनल पे सस्ते वाचेज को क्यों नहीं दिखाता हूँ सस्ते मतलब 10,000, 5,000, 1,000 रुपे वाचेज तो दोस्तो ये पैसे की बात नहीं है क्योंकि मैं इस चैनल पे सस्ते वाले वाचेज भी दिखा चुका हूँ जैसे कि Casio F91W जो कि आपको 15 डॉलर से भी कम में मिलेगा लेकिन बात सही इंफॉर्मेशन देने की है मेरे चैनल पे मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि मैं आपको सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूँ मेरे चैनल पे मैं कभी भी ऐसे वाचेज नहीं दिखाता हूँ जहां पे आपका पैसा वेश्ट हो बहुत सारे लोग 500,000 रुपए के सस्ते वाले वाचेज दिखाते हैं और बोलते हैं कि यह रोलेक्स या ओमेगा या फलाना डिकाना आइकॉनिक मॉडल का अल्टरनेटिव है लेकिन वैसे सस्ते वाचेज का ऐकॉनिक वाचेज से दूर दूर का भी रिस्ता नहीं होता है जब आप ऐकॉनिक वाचेज को हाथ में पकड़ के देखोगे तब आपको मैसूस होगा कि यह कितने डिफरन्ट है सस्ते वाचेज से तो दोस्तों बहुत सारे लोग सोना खरीदने के लिए या मोबाइल फोन खरीदने के लिए कितना पैसा डालते है लेकिन बहुत कम लोग है जो वाचेज में इंटरेस रहते हैं और वाचेज में पैसे को डालते हैं और आप अपने बच्चे या पोते को दे सकते हो और वो इन वाचिस को याद रखेंगे कि ये मेरे पिता जी का मेरे दादा जी का वाच था लेकिन दोस्तों मैं जानता हूं सब कोई महेंगे वाचिस को आफोर्ड नहीं कर पाते हो तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखा आने जा रहा हूं वाचिस जो 200 डॉलर से भी कम में मिलेंगे हाँ दोस्तों 15,000 भी कम नहीं होते हैं लेकिन वाचिस के लिए देखा जाए तो एक्चुली 15,000 बहुत कम है क्योंकि एक वाचिस इतने महेंगे होते हैं कि उतने पैसे में आप एक बड़ा सा आलिशान घर खरी सकते हो यह डिपेंड करता है आपका बजेट और आप कितना पैसा डालना चाहते हो वाचिस में लेकिन घबराये मत इस वीडियो में हम देखने जा रहे वाचिस जो 200 डॉलर से भी कम में मिलते हैं और यह वाचिस आइकॉनिक वाचिस है इस लिस्ट का पहला वाच है औरियं कि बिल्क कॉलिटी ओके सी है लेकिन इतने पैसे में आपको बहुत ही कुछ मिलता है क्योंकि यह एक डाय वाच है डे डेट फीचर मुमेंट अतना अकुरेट नहीं है लेकिन ब्रेसलेट और इसका ओर और डिजाइन बहुत ही खूबसूरत है यह वाच आपको 200 डॉलर से भ वाच है क्योंकि यह दुनिया का पहला स्विज आटोमेटिक मेकेनिकल वाच है जो पूरी तरह से रोबोट्स ने असेंबल किया है इसकी एसेंबली लाइन जो है वो 20 मिटर्स की है जिसमें कोई human intervention नहीं होता है मतलब यह पूरी तरह से रोबोट्स असेंबल करते है इसको इस वाच को स्वाच ने 2013 के बाजल वर्ड में लाँच किया था और इस वाच ने उदर बहुत पड़ा तहल का मचा दिया था लाँच के समय इस वाच का जो movement है उसमें अर्कैप नाम का एक anti-magnetic material का यूज किया गया है जो कि copper, nickel और zinc का एक alloy है जो anti-magnetic है इस वाच के movement में total 51 parts है इसलिए इसका नाम system 51 है और यह जो 51 parts है वो एक central screw से जुड़े है watch serviceable नहीं है तो इस watch का जो initial movement का जो calibration होता है वो सब laser से set किया जाता है इस watch को watch community और watch nerds बहुती respect से देखते है और इस watch की कीमत सिर्फ 150 डॉलर है और इसमें बहुत सारे different variations अवालेबल है जैसे की blue और red color का उसके अलावा इसमें sports variants भी अवालेबल है स्टील वाले जो थोड़े से महंग है इससे तीसरा watch है वास्टोक Amphibian वास्टोक Amphibian यह एक सोवियत तरह का die watch है जो 1967 में वास्टोक कमपनी ने सोवियत यूनियन और रशियन मिलेटरी के लिए बनाए था इस watch में compressor casing है जो 30 atmospheric pressure तक withstand करता है इस watch के design के समय जो वास्टोक ब्रांट था उसको बहुत सारे कटनाई का सामना कटना पड़ा क्यूंकि उस जमाने में जो अल्रेडी established die watches थे जैसे की रोलेक्स सब्मरीनर और ब्लांग पांस 50 फैंतम्स इनके अल्रेडी पेटेंट्स थे तो वास्टोक को इस watch को पूरी तरह से scratch से design करना पड़ा था ये watch बहुती खुबसूरत dial के साथ आता है इसके dial पे जैसे की देख सकते हो इस watch में scuba dude मतलब एक scuba diver का image printed है इसके अलावा और एक इसका जो वर्शन है उसमें सब्मरीन का image printed है इसके अलावा इसका जो crown है वो बहुती special है अंटी शॉक crown के साथ आता है ये watch इस watch को Wes Anderson की movie Life Aquatic with Steve Zizu में Hollywood actor Bill Murray ने पहना था बहुती खुबसूरत watch है और इसकी किमत सव डॉलर से भी कम है तो ये एक इतनी range में मिलने वाला बहुती खुबसूरत dive watch है 200 डॉलर से भी कम में मिलने माला चौथा watch है ओरियंट बंबीनो ओरियंट बंबीनो ये एक जपनीज विंटेज स्टाइल क्लासिक ड्रेस watch है बहुती खुबसूरत watch है ओरियंट सेको ग्रूप से बिलॉंग करती है कंपनी और ये watch बहुती खुबसूरत दिखता है और इसमें बहुत सारे डिफरंट वेरियंट्स है कलर में आते हैं वाइट कलर का डाइल आवेलेबल है ब्लैक आवेलेबल है और जैसे की देख सकते हो ये कलर भी बहुती खुबसूरत दिखता है ये watch आपको डेड़ सो डॉलर से भी कम में मिलेगा बहुती आक्यूरेट watch है लेकिन बस इसका जो रोटर है थोड़ा सा ज्या का जो में टॉपिक था वो था कि 200 डॉलर के अंदर के watches तो आपको सबसे बढ़िया watch चाहिए 200 डॉलर के अंदर तो आप सेको 5 को consider कर सकते हो ये एक बहुती खुबसूरत watch है जपनीश कंपनी है सेको और उनके watches इतना हाई quality के होते है इतने कम पैसे में आपको अगर हाई quality mechanical watch चाहिए automatic watch तो आप सेको को consider कर सकते हो in fact holding की ने एक बार इसके उपर एक आर्टिकल भी लिखाता कि ये watch million dollar के watch जैसे दिखता है तो तब से इस watch की rate बढ़ने लगी actually 75 dollars में मिलता था पहले लेकिन आज के तारिक में आपको ये 1500 dollar, 200 dollar के range में मिलेगा और बहुत ही खुबसूरत versatile watch है क्योंकि इसमें आपको different dial variants मिलेंगे और अगर इसमें आप leather strap को लगा होगे तो ये एकदम अलग सा watch दिखेगा जैसे की speed master है वैसे ही इसका भी मतलब जो look है वो इसके strap के साथ change होता है और इसमें आपको बहुत सरे dial color variants ब्यावले बहुत है तो एकदम must watch है इसमें day date का feature भी है hack second नहीं है शायद इसमें लेकिन होती खुबसूरत watch है 200 dollar के budget में ये सबसे number one watch बोल सकते हो आप तो दोस्तों ये थे top five mechanical watches 200 dollar के budget में आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और आपको ऐसे ही एक से बढ़िया watches के वीडियो देखने तो मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजिए thanks for watching